तो आज का टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं इससे स्टार्ट करने के पहले थोड़ा सा इंटोड़क्शन हम दिखेंगे कि लूप क्या होता है किसी भी काम को अगर हमें बार बार करना है कम्प्यूटर में हमें रिपीटेट टास्क परफॉर्म करना होता है तो हम लूप का यूज करते हैं और एक्जामपल अगर हमें वन से लेकर के टैन तक की गिंती प्रिंट करनी हो तो दस बार प्रिंट स्टेटमेंट लिखने के बजाए एक बार प्रिंट स्टेटमेंट लिख करके दस बार लूप चलाया जा सकता है तो जब भी हमें कंप्यूटर को इंस्ट्रक्शन देना होता है कि किसी स्टेटमेंट को कितनी बार एक्जीक्यूट करना है उसके लिए हमें तीन अलग-अलग स्टेटमेंट के द्वारा कंप्यूटर को समझाना होता है पहला स्टेटमेंट होता है उस लूप का स्टार्ट लिएशन इंक्रीमेंट डीक्रीमेंट और टेस्ट कंडिशन कहा जाता है तो एक्जमपल अम यहां पर देखते हैं तो अगर मैं प्पज्च में का prime में इंड właściनों को एक ही लाउन में इन आ जाता है फरिग्जमपल इस तरीके से निचे जो ट के कल से लिखा हुआ है इस तरीके से लिखने से है वो वन है एंडिंग पॉइंट है 10 और उनके बीच में वन का गैप है कि आगे देखते हैं पॉर लूप और वाइल लूप में कुछ करते हैं और लूप का जो सिंटेक्स हो कुछ स्टार्टिंग एंडिंग और गैप तीनों कंडिशन को इस सिक्वेंस में एक ही लाइन पर दिया जाता है जबकि वाइल लूप में सिक्वेंस से मैं बट लाइन का अंतर है यह तीनों एक ही लाइन में ना होकर के स्टार्टिंग पहुं। में होता है उसकेपाद कहीं पर एंडिंग होता है पिर पर रहोतार प्रया होता है but execution का जो सेवेंच है वो सेम् होता है ने अगर अस्यूंसार कि कि देखते हैं अगर टेक्नी में गड्रान करने कने कि शुक्री зал.. सोगा इनिशलाइजेशन, टेश्ट कंडिशन और इसको यहां पर देखें तो यहां पर स्टार्टिंग जो है वह अपका है कि इनिशलाइजेशन कहलाता है सब्सक्रटा पर देख सकते हैं तो नीचे कुछ एग्जामपल दिया हुआ है यहां पर स्टार्टिंग पॉइंट जो है वह वन है एंडिंग पॉइंट 10 है और यह इंक्रिमेंट जो है प्लस वन का गैब दिया गया है सेम वैसे ही फॉर वाइल लूप में यहां पर जो इनिचियल पॉइंट है वह यहां दि किसे होगा यह फॉर लूप का कोट है जो वन से लेकर के 10 तक की गिंती प्रिंट करेगा अगर इस लूप को मुझे वाइल लूप में करना है सबसे पहले मैं इसकी कॉपी क्रिएट कर लेता हूं यह सेम कॉपी होगी अब हमें सिर्फ तीन चेंज़ेस यहां पर करने और यह जो फॉर लूप है वह वाइल लूप में करना हो जाएगा पहला चेंज़ेस यह फॉर मुटा के हमको वाइल लिखना है जैसे कि यहां दिया हुआ है फॉर हटा के यहां पर लिख दिया गया है और स्टार्टिंग को उपर ले गया है और गैप को नीचे ले गया सिर्फ तीन चेंज़ेस करना है फॉर मिटा के वाइल स्टार्टिंग को उपर और गैप को नीचे ले आना सिर्व इतनी काम करना है देखते हैं य स्टेटमेंट इसको उपर ले जाना होगा तो यह हमारा दूसरा काम हो गया तीसरा जो काम है वह इंक्रिमेंट डिया डिक्रिमेंट स्टेटमेंट है उसको नीचे ले आना है यह तीसरा काम हो अब हमारा जो यह for loop था वो convert हो चुका है while loop में इसको convert करने के लिए हमने केवल तीन काम किये है पहला काम किया while for मिटा के while लिखा दूसरा काम जो starting condition थी या जो initialization statement था उसको उपर ले गए और जो increment decrement statement था उसको नीचे ले आया body of the loop के तो इस प्रकार से यह दोनों ही लूप का जो output है वह वन से ले करके 10 तक होगा यह for loop में लिखा गया code है और यह while loop में लिखा गया code है तो उम्मीद है कि आपको यह अच्छे से समझ में आया होगा आज के लिए इतना ही thank you